अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम Ikhtilafi नोट के साथ मैं हूँ मेहरीन सिब्तैन। आज मेरे साथ में प्रोग्राम में जो कि रोज मौजूद होंगे यहाँ पर है बाबर अवान साहब। बाबर अवान साहब को आप पार्लियामेंटेरियन के तौर पे तो जानते ही हैं, लीडिंग लॉयर के तौर पे भी जानते हैं, कॉलम निगार के तौर पे भी जानते हैं, लेकिन एक वजह शोहरत जो उनकी बहुत है वो है उनके Ikhtilafi नोट्स। पहली बार पार्लियामेंट में खड़े होकर देने वाले Ikhtilafi नोट बाबर अवान साहब हमारे साथ हमारे इस प्रोग्राम में होंगे। और ये हमारा प्रोग्राम Ikhtilafi नोट्स इसलिए हटकर है क्योंकि वो खबरें जो आप रोज खबरों की दुनिया में सुनते हैं, उन खबरों की हकीकत क्या है और उस पर हमारे Ikhtilafi नोट्स क्या हैं, वो हम आप तक लाएंगे। बाबर अवान साहब, बहुत शुक्रिया। Ikhtilafi नोट्स पे ये तो मेरी राय, आपकी क्या राय?
मेरी राय ये है कि इख्तलाफ जिंदगी है, लैलो नहार, दिन और रात का इख्तलाफ। और अगर सारी दुनिया में सिर्फ सफेद रंग होता, इख्तलाफी रंग कोई ना होता, दुनिया बेरंग हो जाती। दूसरा, जो मेरी इख्तलाफी मिजाज की आपने बात की, उसका सबब यह है कि मैंने बहुत ज़माना पहले जब सिर्फ pakistan टेलीविज़न होता था और नरगिस हाशमी बहुत बड़ी डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थी, वो मुझे लेके गई।
बिल्कुल,
अनवर हुसैन साहब थे, बेगम साकिबा रहीमुद्दीन साहिबा के भाई, उनके साथ बैठ के मैंने एक हफ्त रोज़ा प्रोग्राम किया तकरीबन दो साल, और वो भी एक, एक तरह का इख्तलाफी नोट था। उसके बाद मैं जब वकील बना तो फिर मैंने कुरान हकीम के कवानीन के हवाले से ए टेलीविज़न के ऊपर तकरीबन पाँच साल एक लेक्चर पूरे घंटे का लाइव किया। वो भी एक तरह से दुनिया के साथ एक इख्तलाफी नोट था कि कवानीन वो नहीं है जो इंसान बनाते हैं, असल कवानीन वो है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उतरे हुए हैं, हम उन्हें पहचानते नहीं, ना ढूंढते हैं, और उनसे कभी कभी हम खौफजदा भी हो जाते हैं।
बिला शक,
मैंने दुनिया की बात की। अब हम तीसरे इख्तलाफी नोट के साथ आज बैठे हैं और उसका ये सारी जिद्दोजहद इसका एक सबब है। सबब ये है कि मेरे नज़दीक इनकलाब और तब्दीली ख्वाब और सराब नहीं है। तब्दीली और इनकलाब वो है जो हम अपने इस दुनिया के अंदर हमारे साथ हमारी सदी में पैदा होने वाले लोगों की जिंदगी में ला सकें। वो सच जाने बगैर और पूरी बात कहे बगैर ये ख्वाब पूरा नहीं हो सकता। और इसका जो दूसरा पहलू है वो ये है कि ये जो मीडिया की जंग है ना इस वक्त दुनिया के अंदर हो रही है, सारी दुनिया में जो उस, उसकी सबसे पहली शहादत कहते हैं सच की होती है, बेचारा मारा जाता है। पूरा सच बोलेंगे इंशाल्लाह।
बिल्कुल। बाबर साहब, आपने कहा कि सच जाने बगैर मीडिया जो है इसकी सक्सेस जो है वो मुमकिन नहीं है। सच की बात जरा कर लेते हैं, पहला सवाल आपसे करेंगे। इलेक्शन कमीशन, ये फिर इसको आप क्या देखते हैं, स्टेटस को है या ये एक तब्दीली है?
तब्दीली है सिंबॉलिक। मैं कई सौ मरतबा अगर मैं कहूं तो गलत नहीं होगा, सरदार रजा साहब की कोर्ट में मैं पेश हुआ हूं और अभी तीन दिन पहले आज से एक शरीयत पिटीशन पे लार्जर बेंच था, मैं फिर उनके साथ वहां कोर्ट में मौजूद रहा। इसलिए जहां तक इस तब्दीली की कि एक नया नाम आया है, ये ऐसे आदमी है कि ये Ikhtilafi नोट लिख सकते हैं। इन्होंने
सरदार आसिफ
बहुत सारे चार पांच बहुत बड़े मुकदमात में एक सियासी चीफ जस्टिस की मौजूदगी में इन्होंने Ikhtilafi नोट लिखे। इसलिए जो सरदार रजा साहब हैं उनके ऊपर मेरा पूरा एतबार है और कौम को भी एतबार करना चाहिए। लेकिन बहुत बड़ी लेकिन है, लेकिन ये है कि उनको हम दे क्या रहे हैं कि आप क्या कर सकते हैं। एक वो टीम है जो फेयर इलेक्शन नहीं करा सकी, वो उनके साथ डेढ़ साल रहेगी। अब चाहिए गवर्नमेंट को ये कि इनको अपनी टीम बनाने की इजाजत दे दें, ये नए मेंबरान लेके आए इलेक्शन कमीशन ऑफ pakistan में। फिर स्टेटस को के मारे हुए कुछ लोग और भी बैठे हुए हैं इलेक्शन कमीशन के अंदर, मैं थोड़ी बात करूंगा, लंबी बात नहीं करूंगा, उनको तब्दील करने का भी इनको इख्तियार देना चाहिए। फिर जो इलेक्शन कमीशन का तरीकाकार है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1976 है, उसके अंदर तब्दीली नहीं करेंगे अगर, तो फिर भी सरदार रजा साहब वो काम जिस कौम की तवक्को, काम की तवक्को कौम इनसे करेगी, वो काम नहीं कर सकेंगे। फिर जो सबसे बड़ी बात यह है कि financial independence election commission of Pakistan को दी जाए और उसमें जो इंटरफेरेंस फाइनेंसेस के हवाले से होती है उसका एक हल्का सा नमूना यह है कि बल्दियाती इंतखाबात ना पिछले पांच साल हमारी हुकूमत करा सकी, ना डेढ़ साल ये हुकूमत कर रही है, और सारे इलेक्शन कमीशन को ये शिकायत रहती है कि हमारे पास कभी स्याही खरीदने के पैसे नहीं है, हमारे पास कभी बायोमेट्रिक्स लगाने के पैसे नहीं है और कभी ट्रांसपेरेंट बॉक्स हम नहीं खरीद सकते, पैसे नहीं है। इसलिए अगर नए इलेक्शन कमीशन के अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर अकेला बिठाया जाएगा, कम फर्क पड़ेगा। सही मानों में तब्दीली तब आएगी जब इलेक्शन कमिश्नर पूरा रीवैम्प हो जाए, मेंबरान समेत तब्दीली आनी चाहिए।
यानी कि तब्दीली है भी और नहीं भी, इसमें हमारे इफ्स हैं, मतलब मौजूद है, हमें इसमें कुछ बहुत बड़ी तब्दीली है, बिलाशक बहुत बड़ी तब्दीली है।
मगर बहुत बड़ी है, मगर बहुत बड़ी,
चलिए ठीक है, इमरान खान साहब का भी तो यही मुतालबा है कि टीम पूरी तब्दील की जाए। अब ये अथॉरिटी उनके पास होती है नहीं होती, अब उसके साथ पूरा सिनेरियो क्या बनता है। अच्छा बाबर अवान साहब, जुडिशल कमीशन की बात करते हैं, मुतालबा आईनी है, इमरान खान साहब कहते हैं, navaz sharif साहब कहते हैं गैर आईनी है, क्या है ये?
हुकूमत का मुकदमा मैं सीधा बता देता हूं, वो आइन के आर्टिकल 225 के पीछे छुपने की कोशिश कर रहे हैं और वो ये कहते हैं कि आइन में लिखा हुआ है no election shall be called in question other than by way of an election petition. ये आइन का आर्टिकल 225 है। लेकिन लेकिन उर्दू में मैं बयान कर रहा हूं कि आइन के अंदर लिखा हुआ है कि इलेक्शन को चैलेंज करने का तरीका, इंतखाब के नतीजे को चैलेंज करने का तरीका यह है कि उसको आप इलेक्शन पिटीशन के जरिए लेके जाएं एक अदालत में, जिसको हम ट्रिब्यूनल कहते हैं, इलेक्शन ट्रिब्यूनल।
सर इसको उर्दू में बयान कीजिए।
वहां लिखा हुआ है कि 120 दिन में फैसला होगा, 120 डेज, 120 दिन में फैसला नहीं हुआ, तभी तो इमरान ठीक कहते हैं कि मैं सड़क पे आया, तभी तो ऑपोजिशन बोली। हालांकि ये इलेक्शन वो है जिसके बारे में सबने खुल के कहा कि ये चोरी शुदा इलेक्शन है, किसी ने कहां कहा, किसी ने कहां कहा। अगला इसका पहलू जो लिखा हुआ है, inquiries Pakistan commission of inquiry act 1956 में, 1956 का ये कानून है, उसकी दफा तीन है, अगर वो मौजूद है तो वो दिखाई जा सकती है। उसमें ये वाज़ेह तौर पे दर्ज है कि फेडरल गवर्नमेंट, फेडरेशन की गवर्नमेंट, इस वक्त navaz sharif साहब की हुकूमत, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ही कमीशन बनाएगी जुडिशल, और नोटिफिकेशन के जरिए बनाएगी। किस बात पे कमीशन बनाया जा सकता है? मैटर ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस, अवामी अहमियत के सवाल पे। जाहिर है अवाम के मैंडेट से ज्यादा कोई अवामी अहमियत का सवाल नहीं हो सकता, और कानून की नजर में, आइन की नजर में इमरान का मुतालबा जायज और हुकूमत का मुकदमा नाकाम होता है।
सही। अच्छा, आगे बढ़ते हैं, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जरा बात कर लेते हैं। एक अच्छी खबर आई, pakistan एक सौ अट्ठाईसवें नंबर पर आ गया और बज़ाहिर हमें ये दिखाई देता है कि हम बेहतर होते जा रहे हैं, हमारी कौम, हमारी नेशन, हमारे यहाँ पे जो बहुत सारे करप्शंस होती हैं वो बेहतर होती जा रही है। लेकिन फिर एक दूसरी तरफ से जो कहा जाता है वो ये कहा जाता है जी आ, ये कह कर कराया जाता है, सिफारिश चलती है, पैसे दिए जाते हैं। हकीकत क्या है इसके पीछे?
चलता तो सब है,
इसमें भी होता है। हमें तो लगता है ना जो बाहर से रिपोर्टें आती हैं वो अच्छी होती हैं, ठीक होती है,
जो सब होता है, जो सब होता है वो सब जगह होता है, सब तरीकों से होता है।
सब जगह होता है,
लेकिन मैं इस पे सिर्फ एक और तरह का कमेंट करना चाहता हूं। वो कमेंट ये है कि pakistan के इदारे कहां हैं? ये रिपोर्ट तो नैब को लानी चाहिए थी, नैब ने इसकी सिर्फ तारीफ की। pakistan में ट्रांसपेरेंसी के इदारे हैं, एनजीओज भी हैं, गवर्नमेंट के इदारे भी हैं, वो क्यों नहीं बोले? इससे मुझे यूं लगता है कि वक्तन फवक्तन कुछ ओब्लाइजिंग, अगर सिफारिशी ना भी मैं कहूं, ओब्लाइजिंग, खुश करने के लिए, राजी रखने के लिए सर पे हाथ फेरने वाली रिपोर्ट्स भी आती रहती हैं। एक और तरीके से इसको देखा जा सकता है, अवाम का Ikhtilafi नोट ये होगा कि क्या थाने रिश्वत से पाक हो गए, क्या पटवार खानों में लिफाफे बंद हो गए, क्या येलो जर्नलिज्म चला गया, क्या सरकारी दफ्तरों में पहिया लगाए बगैर फाइल चलती है, क्या किक बैक और कमीशन, क्या ठेकों के अंदर ट्रांसपेरेंसी आ गई, क्या पेपरा रूल्स लगाए जा रहे हैं, प्रोक्योरमेंट यानी खरीदारी अवामी पैसे से कानूनी तरीके से की जा रही है। ऐसा नहीं हो रहा। इसलिए नंबर ऊपर करने से या नंबर नीचे करने से करप्शन, मैल प्रैक्टिसेस और अवाम दुश्मनी ब्यूरोक्रेसी की और सुर्ख फीते की वो खत्म नहीं की जा सकती। उसके लिए ये सोई हुई पार्लियामेंट, अपनी माजूरी दूर करे। ये मुफाहमत के नाम के ऊपर होने वाली मुनाफ्कत उसको खत्म किया जाए। अवाम दोस्त कानून बने, अवाम दोस्त पॉलिसी हो, अवाम दोस्त इदारा तब बन सकता है।
अच्छा, आपने बाबर अवान साहब अभी ये भी कहा कि ये रिपोर्ट तो नैब को देनी चाहिए थी, हमारे अंदर के इदारे होने चाहिए थे जो इसकी तहकीक करते और फिर इसको सामने लाते। तो आप जो हमारे अंदर की रिपोर्ट्स होती हैं उन पे हमारी जो एक सोच है हम उसे एक्सेप्ट करते ही नहीं। अगर हमारे अंदर से ये रिपोर्ट आती तो क्या हम इसको एक्सेप्ट कर लेते? क्या उस पर भी इतनी ज्यादा तफ्तीश होती जितनी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पे हो रही है?
नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मुझे तो नहीं पता नहीं किसने एक आदमी की बनाई रिपोर्ट हो सकती है, वो क्या पता pakistan आया ही ना हो, क्या पता उसने pakistan में आगे कोई मुशक्कती पकड़ा हुआ हो जिससे उसने रिपोर्ट लिखवाई हो। pakistan के बारे में बात करने के लिए जो अंदरूनी हमारे इदारे हैं, मुल्की इदारे हैं, उनकी रिपोर्ट इसलिए बेहतर होगी कि हम उसको चैलेंज कर सकते हैं, हम उसका डेटा मांग सकते हैं, हम उनसे जराए पूछ सकते हैं।
ऑथेंटिक होगी।
अगर यहाँ की ट्रांसपेरेंसी वाला कोई आदमी बोले या कोई सरकारी इदारे का आदमी बोले तो उसको हम यहाँ सामने बिठाएंगे ना, उससे बात करेंगे, कौम के सामने हम सच खोल देंगे सारा। और इस रिपोर्ट का ऑथर कौन है, किसी का नाम है कि मैं अगर बात करना चाहूं कल टेलीफोन उठा के कि मैं दिखाना चाहता हूं Ikhtilafi नोट में कि आपने लिखा क्या है, तो मैं किससे बात करूंगा?
दुरुस्त, ये भी एक सवाल है। अच्छा बाबर अवान साहब, थाने दुरुस्त होने चाहिए, जो लॉ है एंड ऑर्डर उसको मेंटेन होना चाहिए। आपके अपने शहर में वाकया एक पेश आता है, चार एम एन एज पर पर्चा काटा जाता है, बड़ी बात है। क्या हुआ, स्टोरी क्या है इसके पीछे?
स्टोरी जो सामने आई है वो नहीं है, स्टोरी और है।
सामने क्या आई है, पीछे क्या है?
पहला तो ये है कि शहर इख्तदार में जा रही है और अं, अंदर हम, हम अपने कानून की बात कर रहे हैं ना, बाहर तो फिर जंगल का कानून है।
बाहर तो ऐसे होता है ना, शोर की आवाज आए हमसाए।
इस्लामाबाद में आपको पता है आधा जंगल है, इसलिए आधा जंगल का कानून भी यहाँ पे है। एक इसका पहलू ये है। दूसरा, खबर वो नहीं है जो टीवियों पे चल रही है। खबर ये है कि कुछ एम एन एज चौधरी एजाज की तरह और जाना चाहते हैं। ऐसी मीटिंगें जहां भी होंगी उनके लिए ये सबक दिया गया है कि जिस तरह एजाज साहब जब तक वो नून में थे उनके घर पे छापा नहीं पड़ा, जिस दिन वो पीटीआई में गए उनके गांव वाले घर पे, ताकि वोटरों को बताया जा सके कि जो जाएगा, जो जुबान बोलेगी पत्थर की बना दी जाएगी, रास्ते रोकने के लिए। यहां भी गुफ्तगू और थी जिसको छुपाया गया। इकट्ठे होने का मकसद, मेरी इतला ये है जो मुझे शहर से मिली है, कोई और था, गुल गोपाड़ा नहीं था। और डराने के लिए, डराने के लिए आपको याद है पीपल्स पार्टी के लोगों की एक फहरिस्त पहले निकाली गई कि ये ये लोग जा रहे हैं किसी और पार्टी में, और उन सब पे फिर मुकदमे बने, फिरदौस आशिक अवान से शुरू हुआ।
अच्छा, यानी बिल्कुल, हाँ जी, <laughs> सही। अच्छा बाबर साहब, ये तो आ, कहानी थी, उसके पसे पर्दा क्या है? क्योंकि हमने तो ये सुना था कि गोलगप्पाड़ा हुआ, बंदे पकड़े गए थाने में, मतलब उनकी रिपोर्ट और ये सब कुछ,
ये पुलिस का मौक़िफ़ है, पुलिस का मौक़िफ़ है, ये सच नहीं है।
ये सच नहीं है, कहानी दर हकीकत कुछ और है। आ, सही। यहाँ पर एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक पर जाते हैं और ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो एक और बहुत ही खास खबर है। फौज pakistan की एक बाइंडिंग फोर्स है, ये कहा है अमेरिका ने, और अगर ये बाइंडिंग फोर्स है तो हमारे सियासतदान कहाँ पे खड़े होते हैं, इस बारे में बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन, आपके साथ मौजूद हैं और ब्रेक पे जाने से पहले हमने बात की थी, अमेरिका ने कहा है कि फौज, पाकिस्तानी फौज pakistan की एक बाइंडिंग फोर्स है। इस पे भी बात करते हैं। बाबर अवान साहब, बाइंडिंग फोर्स है फौज किस तरह, और अगर फौज बाइंडिंग फोर्स है तो मेरा वही सवाल कि सियासतदान कहाँ है?
पहली बात यह है कि अमेरिका ने बहुत लंबे अरसे के बाद उनके ख्यालात pakistan की सिक्योरिटी एजेंसीज और सिक्योरिटी इदारों के मगरिब में कुछ तसव्वुरात उनको बिल्ड किया जाता रहा। तो pakistan के पर्सपेक्टिव से ये एक अच्छी खबर है कि अमेरिका में ये तसव्वुर उभरा है और उसको सरकारी तौर पे बड़ा खुल के, पहले तो एरिया स्पेसिफिक होता था ना जी कि फलां जंग में और नेटो के हवाले से हमारी खिदमात ठीक हैं, तो इस एतबार से मैं इत्तफाक करता हूँ। और जो ज़मीनी हकीकत है वो भी आप देख लीजिए, एक बाइंडिंग फोर्स तो है, कॉन्स्टिट्यूशन के बाद pakistan की मुसल्लह फौज है। दूसरा इसका एक और पहलू भी है, आपने कहा कि सियासतदान कहाँ है, सियासतदान नहीं हुकूमत कहाँ है, उससे पहला सवाल तो यह है। जिस हुकूमत की संजीदगी का ये आलम हो कि जब वो देखती है कि ऑपोजिशन का बुखार ज्यादा हो गया है, लोग ज्यादा गो गो के नारे लगाने लगे हैं, वो कहते हैं मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं। आज भी उन्होंने कहा, लेकिन मुज़ाकरात के लिए हुकूमत एजेंडा देने के लिए तैयार नहीं है। जिस तरह कहते हैं कमीशन की कॉन्स्टिट्यूशन के लिए बनाने के लिए तो हम राजी हैं, लेकिन उसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस के वो होगा क्या, कमीशन क्या करेगा, वो देने के लिए वो तैयार नहीं है। उसके लिए भी पीछे हटते रहते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं। हालात थोड़े से उनके काबू से निकलते नजर आए। अब इस तरह के गैर संजीदा माहौल में pakistan की जो डेमोक्रेसी है, कुछ लोग इसको डेमोक्रेसी भी कहते हैं, उसके ऊपर जो दुनिया है उसका एतबार और फोकस कम होता जा रहा है। ये सबूत है ना कि वो कहते हैं कि बाइंडिंग फोर्स जो इलेक्टेड लोग हैं वो नहीं बन सके अभी तक। ये तो एक सबक है और ताजियाना है, एक तमाचा है जो अमेरिका की तरफ से लगाया गया है pakistan के जो सियासी निजाम है उसके मुंह के ऊपर। इसका एक पहलू। दूसरा ये है कि पहली दफा राहील शरीफ ने अमेरिका के अंदर खड़े होकर ये कहा कि हम, जब उन्होंने दाइश की बात वो कर रहे थे तो उन्होंने pakistan का सिर्फ नाम नहीं लिया, साथ उन्होंने अफगानिस्तान का भी नाम लिया। तो जो पहला मिजाज होता था pakistan के हवाले से वो तो फिर इसका मतलब है खत्म हो गया ना। लोगों ने कबूल किया pakistan का रीजन के अंदर किरदार। ये pakistan के लिए खुशी की खबर है कि नंबरदार यहां हम हिंदुस्तान को या किसी और मुल्क को नहीं मानते और हमारी अपनी एक इलाकाई पॉलिसी है। और इसका जो तीसरा पहलू है वो ये है कि जब से वो दौरा हुआ है, आप देखें भारत खामोश है। ये एक बड़ा इंडिकेटर है कि भारत मायूस है, वरना pakistan का जब वजीर आजम वहां जाए, चिट्टे निकाल के वो गुफ्तगू करने की कोशिश कर रहा हो तो भारत तो बड़ा खुश होता है ना।
लेकिन बाबर अवान साहब, कभी कभी खामोशी किसी बड़े तूफान का पेश खैमा भी होती है। कोई बड़ी बात करेंगे वो क्या?
मुझे pakistan के हवाले से निज़ाम के ऊपर तो मेरे सवालात हैं हमेशा। pakistan के हवाले से मुझे कोई ऐसा तूफान नजर नहीं आता इंशाअल्लाह जो pakistan को नुकसान पहुंचा सके। जो लोग मायूस हैं मैं उनसे कहना चाहता हूं, कई दोस्त हैं हमारे, वो हमारे साथ ताल्लुक भी और राब्ते में भी हम रहते हैं, वो कहते रहते हैं कि अगर ये हुकूमत खत्म हो गई तो छह आइन बन जाएंगे, अगर असेंबली पांच साल पूरे नहीं कर सकी तो फिर बड़े ज्यादा मुल्क हो जाए। ऐसा कुछ नहीं होगा भाई पाकिस्तानियों, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। ये तो वो एक मिसाल देते हैं ना, मैं किसी की तरफ इशारा नहीं करूंगा। कहते हैं कि पोठोहार में किसी नाले में गीदड़ जा रहा था, उसने कहा दुनिया रुड़ चली, मैनू बचाओ पकड़ो। वो देहातियों ने आगे उसको निकाला, बाहर रखा, घंटे बाद धूप में सूख गया। तो उन्होंने कहा दुनिया रुड़ चली, उसने कहा यार मेरी दुनिया तो रुड़ चली थी ना। तो ये हमें अपना ये वाला जो सेल्फ सेंटर्डनेस और अपनी जात से इश्क और अपने इक्तदार से प्यार और अपनी सोच को कहना कि ये टोटल सच है, इस रवैये को भी तो बदलने की जरूरत है ना,
इससे बाहर निकलना पड़ेगा, बाहर निकल। तो हम ये कह सकते हैं बाबर अवान साहब के राहील शरीफ साहब का ये जो दौरा है ये एक तरह से बहुत बड़ा माइंड चेंजर था।
जी। ये एक और दूसरा ये कि दौरे के अरसे में इजाफा करवाया गया। तीसरा ये कि जिस डेप्थ में बहुत लंबे अरसे बाद, मुझे कोई आखिरी याद नहीं है pakistan का आर्मी चीफ जिसको इस तरह की वहां इदारों के अंदर पजीराई और एक्सेस मिली। आपको याद है हमारे प्राइम मिनिस्टर, मैं अफसोस से कह रहा हूं, कोई तमाशा लगाने के लिए नहीं कह रहा, वहां गए तो ओबामा ही नहीं मिले। आप लंदन जाके तो एक अदद फोटो आप हमें सेनेटर कैरी ने दे दिया।
दुरुस्त। और एक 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 यहाँ पे ये ये <laughs> और बाबर साहब एक और चीज भी है, ऑपरेशन ज़र्ब अज़्ब, इसने भी बहुत माइंड चेंज किया है।
क्या कहूं, क्या कुछ कहने की जरूरत है या कोई इसमें Ikhtilafi नोट आए ना किसी तरफ से, हम उसका जवाब देने के लिए तैयार हैं।
आलमी दुनिया में जो एक हमारा परसेप्शन था वो बहुत चेंज हुआ है, ऐसा है कि नहीं?
जो कहते हैं ना बस्ती बसाना खेल नहीं है, बसते बसते बस्ती है।
ऐसा ही है,
इसमें शहीदों का खून है, इसमें बच्चों की आहें हैं, इसमें बेवाओं की दुआएं हैं, इसमें पूरी कौम है ना, और ये pakistan लहू का नजराना दे के जिंदा है, कोई एहसान किसी का नहीं है इसके ऊपर।
पूरी कौम है।
बल्कि एक जो फौजी है नेटो का, ये मुझे पता है, I was part of the system, उसके ऊपर जितना खर्चा एक महीने में होता है उतना खर्चा हमारा साल का एक ब्रिगेड पे होता है। एक फौजी पूरा खैमा है, एक फौजी वो पूरी दुनिया है। इसके बावजूद आप रिजल्ट्स देख लीजिए ना, आप जमीन देख लीजिए कितनी किसने क्या तहफ्फुज कैसे किया। ये तो बेसरो सामानी के अंदर खड़ी होने वाली कौम है और चैलेंजेस का मुकाबला करने वाली कौम है। एक पहलू जरूर है कि कोई कारवां से टूटा, कोई बदगुमा हरम से, कि अमीर कारवां में नहीं हुए दिल नवाजी।
बाबर अवान साहब, एक और सवाल, बहुत ही बड़ा सवाल है और सवालिया निशान है मुस्लिम उम्मत के लिए भी।
प्लीज।
फ़लस्तीन को मान लिया जाता है, कहाँ मान लिया जाता है? फ्रांसीसी पार्लियामेंट में अक्सरियत के साथ। मुस्लिम उम्मत जो है, हम देखते हैं आवाज़ उठाई जाती है, आवाज़ उठाई जाती है, लेकिन उस फोरम पे आवाज़ नहीं उठाई जाती जहां पर आवाज़ उठाई जानी चाहिए, जहां तस्लीम किया जाना चाहिए वहां हम नहीं तस्लीम करते, फ्रांसीसी पार्लियामेंट तस्लीम कर लेती है।
देखिए, फ्रांस में इस वक्त एक तरक्की पसंद हुकूमत है, वो स्टेटस को का शिकार नहीं है। और फ्रांस को बड़ी मार पड़ी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले भी, नेपोलियन की जंगों में भी मार पड़ी और दूसरी जंग अजीम में भी मार पड़ी। उन्होंने सबक सीखे हैं। हम तो कहते हैं ना कि हमारा पहला सबक ये है कि हमने तारीख से सबक नहीं सीखना। उन्होंने तारीख से सबक सीख के उनको मालूम है कि किस तरीके से फलस्तीन की जमीन पे पंजे गड़वाए गए और एक नाजायज हुकूमत वहां पे इसराइल की कायम की गई। मैं बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूं फ्रेंच गवर्नमेंट को, फ्रेंच एम्बेसी को, फ्रेंच लोगों को pakistan की तरफ से। और उसके साथ ही अफसोस उन मुस्लिम हुक्मरानों पे है जिनके पास सारे वसाइल हैं, जिनके पास सारे रिसोर्सेज हैं, सारी दुनिया के अंदर रिसोर्सेज हैं, वो अपनी जात और अपनी अना के पहाड़ से नीचे उतर के pakistan के नहीं आलम इस्लाम के जो इज्तिमाई मसाइल हैं उधर देखने के लिए तैयार नहीं है। फलस्तीन मसला है, कश्मीर मसला नहीं है। उसके ऊपर क्या हुआ डेढ़ साल में, उसके ऊपर कौन सी पॉलिसी है, उसके ऊपर कौन सा फॉरेन मिनिस्टर है, उसके ऊपर कब पार्लियामेंट को बुलाया गया और इकट्ठे पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में, जो ऊपर वाला ऐवान है उसकी ऐवान की कमेटी का मैं खुद I am one of the members of that committee. नीचे का जो ऐवान है उसमें हमारे मौलाना साहब हैं और बहुत लंबे अरसे से हैं, अल्लाह कर, करेगा कि ये लंबा अरसा चलता रहेगा। लेकिन कश्मीर के मसले को हम मसला कश्मीर ही रखेंगे या कभी आजादी की मंजिल की तरफ कोई इक्तदार में आने वाला शख्स रोड मैप दे सकेगा जिसका अपना विजन क्लियर होगा।
कश्मीर का मसला फ़लस्तीन के बाद सबसे पहला सवाल जो मेरे जहन में आया वो यही आया कि फ्रांस की पार्लियामेंट ने फ़लस्तीन की रियासत तो तस्लीम उसे कर लिया, रियासत तस्लीम कर लिया, कश्मीर को भी एक्सेप्ट करेंगे? और हमारी जो गवर्नमेंट और जो मुख्तलिफ फॉरम्स पे जैसा बात उठाई जाती है उसको कब तस्लीम किया जाएगा?
देखिए, हमारी गवर्नमेंट तो करती रहती है, लेकिन वो करती है वही जो हर गवर्नमेंट करके गई होती है, वही कागज फिर निकाल के सामने रख देती है ब्यूरोक्रेसी, उसके मुताबिक। मैंने कहा ना रोड मैप कोई नहीं है। इसका एक और पहलू आप देख लीजिए कि मुस्लिम तंजीमें क्या क्या हैं। पहले मुस्लिम मुल्कों की इस्लामी तंजीम है, फिर राब्तातुल आलम इस्लामी है, फिर मोतमर आलम इस्लामी है, बेशुमार इदारे हैं मुस्लिम जो जिसमें हुकूमतें हैं और जिसमें पूरा खानदान समझ के मुस्लिम दुनिया शामिल है। लेकिन कभी आपने सुना कि वो इकट्ठे भी बैठे? इस वक्त इस बात का बहुत मुझे तो दुख और सदमा होता है कि जिस टेलीविजन को आप दुनिया में बटन उसका ऑन करें, आपको किसी न किसी मुल्क जो मुसलमान मुल्क है उसके अंदर जो मुसल्ला जत्थे एक दूसरे से लड़ रहे हैं उनकी खबर मिलती है। ये हमारा तारुफ बन गया।
बहुत ही अफसोसनाक है। यहाँ पर ब्रेक लेने का वक्त आ गया, ब्रेक लेते हैं और ब्रेक से वापस आते हैं तो और भी बहुत से अहम इश्यूज हैं जिन पर Ikhtilafi नोट की जरूरत है, उन पर बात करेंगे।
बहुत अफसोस।
Welcome back नाजरीन। अब बात करते हैं कुछ इंसाफ की। इंसाफ जिसका हमारी ख्वाहिश है बोलबाला हो pakistan में। एक बहुत ही अफसोसनाक वाकया हुआ जहां माजूरों को, माजूर तो नहीं कहना चाहिए, माजरत के साथ, स्पेशल पर्सन्स जो देख नहीं सकते थे, उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उन्हें धक्के दिए गए और इस तरह से धक्के दिए गए कि आम शख्स भी अपने आप को संभाल नहीं पाता। कुछ अब वो कि जो देख नहीं सकते और उन्हें समझ ही नहीं आया कि वो कहाँ गिर रहे हैं, क्या हो रहा है उनके साथ, सिर्फ इसलिए कि एक प्रोटोकॉल था, वहां से सदर साहब ने गुजरना था। बाबर अवान साहब, इंसाफ की बात करते हैं हम, माजूरों पर फिर वही लफ्ज हमारे, क्योंकि ये एक अल्फाज कुछ इस तरह के हमारी जुबान पे चढ़ चुके हुए हैं। नाबीना अफराद जिनको निशाना बनाया गया, उनकी हतक की गई, उन्हें धक्के दिए गए और कोई पूछ नहीं हुई, कोई एक्शन नहीं लिया गया।
देखिए, ये स्पेशल पर्सन्स इस मुल्क का बहुत बड़ा असासा है। सफेद छड़ी इंसानियत की अजमत की अलामत है और ख़ास तौर से ये स्पेशल पर्सन्स वो हैं जब हम सारी दुनिया में सारे खेलों में हार रहे थे, बेइज्जत हो रहे थे, परचम बुलंद नहीं हो रहा था, स्पेशल पर्सन्स हमारे लिए जाके स्पेशल मैचेस जीते और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के ऊपर उन्होंने मैचेस जीते, ऐसे कि वो चैंपियनशिप्स लेके हमारे लिए आए।
हमारी टीम ने, क्रिकेट टीम, और इतनी खुशी होती थी कि यहां पर इस मैदान में
किस तरह से खुदा हमें माफ करेगा, किस तरह से हमने उनको बदला दिया है, किस तरीके से हमने उनकी इज्जत अफजाई करने की कोशिश की है। और ये जो स्पेशल पर्सन्स हैं, एक खास बात जो याद रखने वाली ये है कि अल्लाह ताला अगर किसी जगह किसी शख्स में थोड़ी सी कमी रखता है ना, तो वो इतनी फैसिलिटीज खोल देता है, वो इतने दरवाजे खोल देता है, वो इतनी रोशनियां खोल देता है, वो इतने दर खोल देता है उसके लिए कि जो हम देख ही नहीं सकते। असल में तो हम नाबीने जो देख नहीं सकते इनको स्पेशल पर्सन्स को कि इनके अंदर क्या क्या अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खूबियां रखी हुई हैं। फिर उसके बाद ये इंसाफ नाबीना है।
इसलिए कि ये तो दहशत हुई है। आप छोटे छोटे मुकदमात में देखते हैं कि बड़े बड़े नोटिस आ जाते हैं, आप छोटे छोटे मुकदमात में देखते हैं बड़े बड़े रिएक्शंस होते हैं, छोटे छोटे मुकदमात में बड़े बड़े ड्रामे और मीडिया के अंदर बड़ी बड़ी मैराथन रिपोर्ट्स चलती हैं। फिर तीसरे नंबर पे इंसाफ के बाद कानून अंधा है। कोई गिरफ्तारी हुई है? कहां है इंसाफ स्पेशल पर्सन्स के लिए? कोई चालान हुआ है? कहां है इंसाफ स्पेशल पर्सन्स के लिए? कोई इनमें मुअत्तल हो के डिसमिस हुआ है, उसके खिलाफ महकमाना चार्जशीट जारी हुई है? नहीं हुई। कहां है इंसाफ स्पेशल पर्सन्स के लिए? जो most vulnerable of the society हैं, वो तो हमारे सर का ताज होना चाहिए, आंख का तारा होना चाहिए, हम उनके दिल का सहारा हमें होना चाहिए। एक पहलू इसका ये है, एक दूसरा पहलू ये है, क्या वो जमहूरियत जो अपने लिए इजलास बुलाती है वो शर्मिंदा नहीं हुई? वो नादम नहीं हुई? उसने माफी नहीं मांगी स्पेशल पर्सन से? नहीं मांगी। तो इसका मतलब क्या हुआ? ये गुरूर है, ये तकब्बुर है, ये इंतहा है गैर जिम्मेदारी की। और इसके साथ ही आपने कहा निजाम इंसाफ कहां है? निजाम इंसाफ pakistan में शुरू होता है रजिस्ट्रेशन ऑफ एफआईआर से। कल इस पे तफसील के साथ हम थोड़ा सा डाटा रख के बात करेंगे। इस मुल्क के अंदर खांसी के शरबत से सैकड़ों लोग मारे गए, कोई पकड़ा गया? कहां है ये अंधा कानून, कहां है ये अंधा इंसाफ? इस मुल्क के अंदर दिल के मरीजों की दिल शिकनी करने के लिए उनको जाली दवाई देके उनको इस दुनिया से रुखसत किया गया। बेशुमार घर वीरान हो गए। कोई पर्चा है? कोई ट्रायल है? कोई प्रोसिक्यूशन है? कोई जजा सजा है? उसके बाद मासूम बच्चे, मासूम बच्चे, मैं सरगोधा के अस्पताल के बच्चों की बात नहीं करना चाहता जो मारे गए, मैं बहावलपुर के अस्पताल की बात नहीं करना चाहता, मैं और अस्पतालों की बात नहीं करना चाहता, मैं तो उनकी बात करना चाहता हूं जिन्होंने एक वैक्सीन के नाम के ऊपर एड का टीका लगा दिया हमारे बच्चों को।
थैलेसीमिया के बच्चे थे। बाबर साहब, जहां देखते हैं, जिस तरफ देखते हैं, वहां पे इस कदर खराबियां, इस कदर बुराइयां और इस कदर तकलीफदेह सूरत हाल है कि कहाँ से बात को शुरू करें और कहाँ पे बात को ख़त्म करें वो समझ नहीं आती। बात हम शुरू करें स्पेशल पर्सन से, ये जो भी आपने वाकया बयान किया, गुज़िश्ता रोज़ होने वाला वाकया, ये बहुत तकलीफ दे। दवाइयों की आप बात करें वो बहुत तकलीफ दे। और वाकयतन बात उठती ज़रूर है, अभी आपने कहा कहाँ जिक्र किया गया, कहाँ, हाँ स्टेटमेंट ज़रूर आई थी शहबाज शरीफ साहब की स्पेशल पर्सन की अगर बात करें, शहबाज शरीफ साहब जब बात करते हैं उसके बाद मुअत्तलियां भी होती हैं।
उनकी नहीं, उन, उनकी नहीं, मैं नहीं मानूंगा, मैं नहीं मानता, ये उनकी स्टेटमेंट नहीं है। ये इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट की इनसे पहले भी चीफ मिनिस्टर की स्टेटमेंट यही लिखी हुई है, उससे पहले वाले चीफ मिनिस्टर की भी यही स्टेटमेंट थी और उससे पहले वाले चीफ मिनिस्टर की भी यही स्टेटमेंट होती थी। ये जिस तरह से मैंने कहा ना, कश्मीर पे जो वजीर आजम है, ये जो पहला वजीर आजम था उसको हम छोड़ देते हैं, वो लियाकत अली खान थे, बहुत अजीम आदमी थे। बाकी सारे वजीर आजम एक आध और कायदे अवाम को छोड़ के भी, भी इसी तरह से चलता रहा है। ये सब स्टेटस को है, इसको जाना होगा, वरना लोग जाते रहेंगे, वरना इंसाफ पर से एतबार जाता रहेगा रहेगा और वरना निजाम जाता रहेगा। इसमें कोई शक नहीं है मुझे।
बाबर साहब, लोग कहते हैं, लोग कहते हैं क्योंकि वही हम स्टेटमेंट्स, वही टिकर्स हम रोज पढ़ते हैं, अफसोस का इजहार किया गया, मजम्मत की गई, वाकये का नोटिस लिया जाएगा, यानी ये स्टेटमेंट्स आ जाती होंगी, लगता यह है, और पता उनको बाद में लगता होगा कहानी क्या है,
स्टेटमेंट वो नहीं जारी कर। दूसरा ये, मजम्मत की जरूरत नहीं है, इस निजाम की मुरम्मत की जरूरत है।
वही ना कि
ये मुरम्मत से दुरुस्त होगा और एक ऐसा निजाम जिसका सारा मकसद सरमायादारों को तहफ़्फ़ुज़ देना है, सरमाए को तहफ़्फ़ुज़ देना है, सरमाया बनाना है, सरमाया बचाना है, सरमाया भिजवाना है, सरमाया रखवाना है, उस निजाम में से आम आदमी के लिए कुछ नहीं निकल सकता। आज तो आप सोशल मीडिया को मैं सलाम पेश करना चाहता हूं, जिन्होंने, मैंने तो ऐसे ट्वीट्स पढ़े जिनमें लिखा हुआ है कि हमें अपना शहरी होने पे शर्मिंदगी, हमें इंसान होने पे शर्मिंदगी है। जिस सोसाइटी में स्पेशल पर्सन्स का स्पेशल लिहाज करने की बजाय, स्पेशल कोटा मुकर्रर करने की बजाय, स्पेशल सीटें असेंबली में मुकर्रर करने की बजाय, स्पेशल बसेज उनके लिए चलाने की बजाय, स्पेशल वार्ड्स उनके लिए बनाने की बजाय, स्पेशल एजुकेशनल सेंटर में उनको स्पेशल वजाइफ देने की बजाय, हम इस बात पे बड़े खुश होते हैं, हम कहते हैं मैंने तुम्हें सड़क दी, नारा मारो दी, मैंने तुम्हें पुल दिया, नारा लगाओ दिया, मैंने तुम्हें दे दिया फलाना प्रोजेक्ट दे दिया। यूं लगता है जिस तरह कोई हातम ताई बैठा हुआ है और सारे मंगते हैं, there is one chief and all other are Indian, और हर काम में एहसान होता है। एहसान ना करें, इंसानियत सीखें और इंसानियत से पेश आए अपने लोगों के साथ।
तो बाबर साहब, सजा और जजा बहुत जरूरी है। जब तक सजा नहीं देंगे तो हम कुछ करवा नहीं सकते। सजा का एक डर और एक खौफ होता है, ऐसा है। मॉडल टाउन का वाकया देख लें, अगर कोई एक्शन उसी वक्त ले लेते, चले एक मिसाल हो जाती है, हमारे पास मिसाल भी नहीं है देने को।
देखिए, जस्टिस नजफी साहब ने कमाल कर दिया, उन्होंने मुजरिम पकड़ के दिखा दिए। अब जाहिर है जज का काम फैसला देना है, जाके हथकड़ी लेके पीछे घूमना नहीं है।
बिल्कुल सही।
और pakistan में मैं कई दफा कह रहा हूं, जगाने की कोशिश कर रहा हूं कि लोग जागें, वरना लोग गलियों में इंसाफ करेंगे। आज आप देख लीजिए, आज भी मीडिया दिखा रहा था, चोर पुलिस के साथ मिले होते हैं, पुलिस चोर के साथ मिली होती है, डाकू भत्ताखोर सबको तहफ़्फ़ुज़ करवाते हैं, बड़े बड़े लोग धाड़ेल कहते हैं सिंध में, वो लोगों ने रखे हुए हैं और वो बड़े मुअज़्ज़िज़ीन हैं। इसको अगर आप खत्म नहीं करेंगे तो स्ट्रीट जस्टिस शुरू होगा, जो मैं नहीं चाहता। और जो आपका, आप कहती है ना कि जजा सजा, जजा सजा सब यहीं पे होगी, यहीं हिसाबो किताब होगा सबका, आप देख लीजिएगा। ये हो नहीं सकता।
हम सब देखेंगे।
दो तरीके हैं। एक तरीका वो है जो आइन में लिखा हुआ है, मैं चाहूंगा वैसा हो। एक तरीका कानूनी है, मैं चाहूंगा वैसा हो। अगर वैसा नहीं होगा तो फिर ये पब्लिक जस्टिस को आप नहीं रोक सकते। शुरू हो गया pakistan में, बहुत बुरी बात है, और लेकिन इस इससे बुरी बात यह है कि जुर्म पे कौन कंट्रोल करेगा।
लेकिन अच्छा भी है।
इससे बुरी बात यह है थाने कौन दुरुस्त करेगा। इससे बुरी बात यह है कि जिनके पास कानून नाफिज करने का इख्तियार है उनको कौन बताएगा कि जस्टिस और रूल ऑफ लॉ मर्सी के बगैर, कानून की बालादस्ती और इंसाफ का निज़ाम रहम के बगैर नहीं चल सकता। जो अपने स्पेशल लोगों पे भी रहम नहीं कर सकते, उन अंधों से ज्यादा कानून अंधा नहीं हो सकता।
कानून की बालादस्ती। बिल्कुल। बाबा साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। इसी Ikhtilafi नोट के साथ कि कानून की बालादस्ती जो है वो बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर कुछ भी मुमकिन नहीं है। आज का प्रोग्राम यहाँ पर खत्म। कल इंशाल्लाह आपके पास दोबारा आएंगे। मेहरीन सिब्तैन और बाबर अवान साहब को इजाजत दीजिएगा। बहुत शुक्रिया, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।